Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित ग्राम सेवक यानी कि ग्राम विकास अधिकारी भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार रीजनिंग की मैराथन क्लास है वो शुरू की गई थी, जिसमें अपनी एक क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है और आज अपनी इसमें दूसरे नंबर की क्लास है और दूसरा नंबर का ही टॉपिक है। टॉपिक का नाम है Ranking Test यानी कि स्थान या क्रम परीक्षण, ठीक है। ये टॉपिक है Ranking Test वाला, जिसमें दायां बायां ऊपर नीचे जो भी है वो सारा अपन इसमें पढ़ेंगे, वो भी ट्रिक के माध्यम से। टॉप तीस प्रश्न है वो मैं आज यहाँ पे करवाने वाला हूं, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर आपने पिछली क्लास है वो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, वीडियो रीजनिंग के नाम से आपको वहां फोल्डर मिल जाएगा, तो आप वहां जाकर पिछली क्लास है वो जरूर देखें। दस बारह टॉपिक है जो अपन दस बारह दिन के अंदर है वो रीजनिंग के सारे के सारे टॉपिक है वो कंप्लीट कर लेंगे। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। और यहां पर देखिए दोस्तों पहला प्रश्न, देखिए राम का स्थान एक कक्षा में ऊपर से सातवां और नीचे से अट्ठाईसवां है। दोस्तों तो कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं ये अपने को यहां पर बताना है। दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, सीधा सा मैं यहां पे बोलूं, देखिए राम का स्थान ऊपर से सातवां यानी कि ऊपर से सातवां और नीचे से कितना है तो नीचे से अट्ठाईसवां है, ठीक है। अब दोस्तों यहां पे अपने को क्या करना है, देखिए सात प्लस अट्ठाईस माइनस एक कर दीजिए, राइट आंसर आपके सामने आ जाएगा। सातवां और अट्ठाईसवां को जोड़ के यानी कि एक माइनस करना है, तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सात प्लस अट्ठाईस कितने होते हैं पैंतीस, और पैंतीस में एक गया तो कितने बचे चौंतीस। बी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए राम के दो स्थान है, एक तो सातवां और एक अट्ठाईसवां, तो एक गिना तो एक ही जाएगा ना, तो इन दोनों को जोड़ के माइनस एक कर दीजिए। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सेकंड नंबर का प्रश्न है, यदि मैं पंक्ति में दोनों किनारों से छठा हूं, दोनों किनारों से छठा हूं, ठीक है, यहां पे देखिए तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति है, दोनों किनारों से छठा हूं, यानी कि इधर से भी छठा हूं, ठीक है, और इधर से भी क्या है, इधर से भी छठा हूं, तो सीधा सा है दोनों तरफ से टोटलिंग मेरी कितनी हो रही है, दो स्थान हो रहे हैं, तो एक माइनस करना है और छह और छह को जोड़ दीजिए, छह और छह कितने होते हैं बारह, बारह में से एक गया तो कितने बचे ग्यारह, तो टोटल व्यक्ति कितने हैं ग्यारह, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार तीसरा नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, इसमें देखिए, बच्चों की एक पंक्ति में नीता का बाएं सिरे से पंद्रहवां क्रम है। बच्चों की एक पंक्ति में नीता का बाएं सिरे से पंद्रहवां क्रम है। बाएं से कौन सा है? पंद्रहवां क्रम, ठीक है। यदि वह दाईं ओर से चार स्थान सरकती है, यदि वह दाईं ओर से चार स्थान क्या करती है, सरकती है, तो वह दाएं सिरे से आठवें क्रम पर होती है। तो वह दाएं सिरे से आठवें क्रम पर होती है। तो देखिए चार स्थान को छोड़ दीजिए यहाँ पे, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, देखिए सीधा सा मैं यहाँ पे बोलूं कि नीता का बाएं सिरे से पंद्रहवां क्रम है, तो दोस्तों बाएं सिरे से कौन सा क्रम है, तो ये पंद्रहवां क्रम है, ठीक है। यहाँ पे मैं बोलूं कि ये पंद्रहवां क्रम है किसका, नीता का, तो ये नीता का कौन सा क्रम है, पंद्रहवां क्रम है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, यदि वह दाईं ओर चार स्थान सरकती है, दाईं ओर क्या करती है, चार स्थान है वो सरकती है, तो ये दाईं ओर चार स्थान इधर खिसकेगी तो ये कितना हो जाएगा, ये उन्नीस नंबर पे आ जाएगी नीता, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर देखिए, वह दाएं सिरे से आठवें क्रम पर होती है, तो वह दाएं सिरे से यानी कि इधर से वो कौन से क्रम पर होती है, तो ये आठवें क्रम पर होती है, ठीक है। तो सीधा सा यहां पे देखिए उन्नीस और आठ माइनस एक कर दीजिए, उन्नीस और आठ कितने होते हैं, सत्ताईस, और सत्ताईस में से एक गया तो कितने बचे, छब्बीस। तो अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए उत्तराभिमुख बच्चों की एक पंक्ति में रितेश बाएं छोर से बारहवां है। रितेश है वो बाएं छोर से कौन सा है, बारहवां है। ये रितेश है वो बाएं छोर से बारहवां है, ठीक है। सुधीर जो दाएं छोर से बाईसवां है, सुधीर है ये दाएं छोर से कौन सा है, बाईसवां। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए रितेश से दाएं को चौथा है, रितेश से दाएं को कौन सा है, चौथा, ठीक है। कौन, तो यहां पर आ, सुधीर, ठीक है। अब यहां पे भी अपने को क्या करना है कि पंक्ति में कुल कितने बच्चे हैं वो बताना है। तो यहां पे देखिए ये 12 प्लस चार हो जाएंगे, कितना हो जाएगा, 16, ठीक है। 16 प्लस बाईस माइनस एक कर दीजिए, 16 प्लस बाईस माइनस एक कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, इसमें सैंतीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए पांचवा नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए किसी कक्षा में पूनम ऊपर से सातवें स्थान पर है। पूनम है, जैसे ये एक लाइन है जिसमें यहां पर मैं पी लिख देता हूं पूनम को, और ये सातवें स्थान पर है, ठीक है। यदि सानू पूनम के तीन स्थान ऊपर है, तो दोस्तों तीन स्थान ऊपर है, तो सात में से चार गए, सॉरी तीन गए तो कितने बचे, चार, और चौथे नंबर पर कौन हो जाएगी इसमें, ये हो जाएगी सानू। यहाँ पे मैं एस लिख देता हूं सानू को, ठीक है।
तथा नीचे से बाईसवें स्थान पर है। जो ये सानू है ये नीचे से कौन से स्थान पर है? तो ये बाईसवें स्थान पर है, ठीक है। अब दोस्तों सीधा सा है, यहाँ पे सानू बाईसवें नंबर पर है तो इसके आगे और कितने जने हैं? तो दोस्तों सीधा सा है तीन जने और है, एक दो तीन, चौथे नंबर पे तो सानू है ही, तो बाईस प्लस तीन कर लीजिए, सीधा सा राइट आंसर आ जाएगा कितना, पच्चीस। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एक कक्षा में शैलेश ऊपर से सातवां है, एक कक्षा में शैलेश है वो ऊपर से सातवां स्थान है। ठीक वैसे प्रकार एक लाइन खींच लीजिए, इसके अंदर जो शैलेश है मैं यहाँ पे एस लिख देता हूँ, ठीक है, ये ऊपर से कौन सा स्थान है, सातवां स्थान है। वह अनुपम नीचे से अठारवा है, अनुपम है ये नीचे से अठारवा है, तो दोस्तों मैं यहाँ पे ए लिख देता हूँ और अनुपम को, और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं आठ, सॉरी अठारह, ठीक है, ये मैंने अठारह लिख दिया। अब देखिए यदि सुरेश जो अनुपम से दो श्रेणी ऊपर है, सुरेश जो अनुपम से दो श्रेणी ऊपर है, तो दो श्रेणी मतलब अठारह में दो जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा बीस। और ये यहाँ पे दोस्तों मैं लिख देता हूं सुरेश, ठीक है, ये मैं यहाँ पे सुरेश लिख देता हूं, सुरेश है ये बीच बीसवें स्थान पर आ गया। तथा शैलेश से पंद्रह श्रेणी नीचे है, शैलेश से क्या है, पंद्रह श्रेणी नीचे है। तो दोस्तों सीधा सा देखिए इसमें क्या पूछा गया है कि तो कुल कितने छात्र हैं, तो कुल कितने छात्र हैं वो यहाँ पर अपने को बताना है। दो, दोस्तों यहाँ पे सुरेश है, यहाँ पे देखिए ये सुरेश को मैं यहाँ से कट करके यहाँ तक तो अपनी कंप्लीट हो गया है। अब देखिए यदि सुरेश जो अनुपम से दो श्रेणी ऊपर है तो ये इधर लिख देता हूं मैं, ठीक है, ये बीसवें स्थान पर आ गया। तथा शैलेश से पंद्रह श्रेणी नीचे है, तो शैलेश से पंद्रह श्रेणी नीचे है, ठीक है, तो पंद्रह श्रेणी नीचे करेंगे तो ये बाईसवां हो जाएगा, ठीक है, ये बाईसवां हो जाएगा। इसमें कौन, ये बाईसवां आ जाएगा यहाँ पर कौन, सुरेश, ठीक है। तो अब अपने को बताना है कि कुल कितने छात्र हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बाईस तो ये हो गए और बीस ये हो गए, तो बाईस प्लस बीस माइनस एक कर दीजिए, सीधा सा राइट आंसर आपके पास में आ जाएगा कितना, इकतालीस। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए यदि देखिए किसी पंक्ति में आकाश का आगे से पच्चीसवां स्थान है, जैसे ये पंक्ति है साहब, ठीक है, इसमें आकाश का आगे से पच्चीसवां स्थान है, तो दोस्तों मैं यहाँ पे आकाश का पच्चीसवां स्थान कर देता हूँ, यहाँ पे ए लिख के ए लिख देता हूँ ए, और यहाँ पर लिख देता हूँ पच्चीसवां स्थान है, ठीक है। इसी पंक्ति में आलोक आकाश से आगे दस स्थान पर है, ठीक है, दस स्थान पर क्या है, आगे है, ठीक है, तो यहाँ पे आकाश से, आकाश से आगे है, ठीक है, तो आगे इधर आएगा तो ये आ, कौन आ गया यहाँ पर, पच्चीसवें स्थान पर आकाश है तो आलोक आ गया, यहाँ पे मैं डबल ए लिख देता हूँ, ठीक है, आलोक को। और ये कौन से स्थान पर आ गया? तो ये दस स्थान आ गया, यानी कि ये पंद्रहवें नंबर पर आ गया, ठीक है। अब दोस्तों आगे देखिए, यदि आलोक का पीछे से अठारहवां स्थान है तो बताइए पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यदि पीछे से किसका, आलोक का अठारहवां स्थान है तो दोस्तों सीधा सा है, आप यहाँ पे अपने को क्या करना है, देखिए कुछ भी नहीं करना, ज्यादा कोई खास प्रश्न नहीं है। पंद्रह और अठारह दे रखे हैं ना, ठीक है, इनको प्लस करके एक माइनस कर दीजिए। पंद्रह और अठारह कितने होते हैं? तो दोस्तों तैंतीस होते हैं, और तैंतीस में से एक गया तो कितने बचे, बत्तीस, और अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ऐसे लाइन खींच के करोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। देखिए आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए वार्षिक परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच में कपिल का क्रमांक ऊपर से तेरहवां, कपिल का जो क्रमांक है ये दोस्तों ऊपर से तो कौन सा है, तेरहवां है, और नीचे से कौन सा है कपिल, नीचे से कौन सा है, तो ये छब्बीसवां है, ठीक है। यदि छह विद्यार्थी इस परीक्षा में फेल हुए हों तो बताइए इस कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे, बताइए। दोस्तों सीधा सा है, तेरह और छब्बीस को तो जोड़ना है ही, ठीक है, और उसमें से माइनस एक करना है, प्लस जो फेल हुए हुए छह विद्यार्थी हैं उनको भी अपने को जोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए तेरह और छब्बीस कितने होते हैं, तेरह और छब्बीस होते हैं उनतीस, ठीक है, और उनतीस और प्लस छह कितने होते हैं, देखिए छह विद्यार्थी को इसमें शामिल नहीं किया गया था तो यहाँ पे सिर्फ पास वाले ही थे, तो उनतीस और छह कितने होते हैं, पैंतीस, ठीक है, सॉरी यहाँ पे देखिए तेरह और छब्बीस ये उनचालीस होते हैं, तेरह और छब्बीस कितने होते हैं, उनचालीस, और उनचालीस और छह कितने होते हैं, पैंतालीस, ठीक है, और पैंतालीस में से एक माइनस करना है तो कितने हो जाएंगे, चौवालीस। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए नौ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए विजय का बाईं तरफ से पंद्रहवां स्थान है, विजय का बाईं तरफ से पंद्रहवां स्थान है। देखिए ये आपको याद रखना है, ये तो होता है बायां भाग, ठीक है, ये होता है बायां भाग, और ये होता है दोस्तों इसमें दायां भाग, ठीक है, ये आपको इसमें विशेष तौर पर याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए विजय का बाईं तरफ से पंद्रहवां स्थान है, तो विजय का बाईं तरफ से कौन सा स्थान है, पंद्रहवां स्थान है, ठीक है, तथा मनोज का दाएं से बारहवां स्थान है, तो दाएं से बारहवां स्थान किसका है, मनोज का, ठीक है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं ये बारह नंबर पर कौन है, तो ये मनोज है, और विजय बाई तरफ, विजय का बाई तरफ से पंद्रहवा है तो ये पंद्रहवा हो जाएगा। कौन? यहाँ पर विजय, ठीक है। यदि दोनों अपना स्थान आपस में बदल ले, अब दोस्तों देखिए दोनों अपना स्थान है वो बदल लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए मनोज तो आ जाएगा पंद्रह नंबर पे और विजय चला जाएगा बारह नंबर पर। ये मैंने इस दोनों का स्थान है वो बदल दिया है, ठीक है। अब देखिए बदल लिया तो विजय का बाईं तरफ से बीसवां स्थान हो जाता है। तो विजय का बाईं तरफ से, तो विजय का बाईं तरफ से कौन सा स्थान हो जाता है? ये बीसवां स्थान हो जाता है। ये आपको इसमें याद रखना है, इनका नंबर भी चेंज होगा। अभी यहां पर देखिए बीसवां आ गया इधर, कौन? विजय। तो सीधा सा है बीस इधर से है और बारह ये रहे, तो बीस प्लस बारह माइनस एक कर दीजिए। बीस प्लस बारह कितने होते हैं? बत्तीस, और बत्तीस में से एक गया तो कितने बचे? इकतीस। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए लड़कियों की एक पंक्ति में किरण दाएं से पंद्रहवीं। वैसे ही मैंने आपको बताया था बायां दायां, तो ये ऐसे सीधी लाइन खींच ली, ठीक है। उसके बाद में देखिए क्या पूछा गया है कि लड़कियों की एक पंक्ति में किरण दाएं से पंद्रहवीं है, यानी कि इस तरफ से, इस तरफ से है, ये दाएं से कौन सी है? पंद्रहवीं। तो ये मैंने यहाँ पर के को किरण, किरण को के लिख दिया, और ये कौन से स्थान पर है? तो ये पंद्रहवें स्थान पर है। और दिव्या बाएं से दसवें स्थान पर है। दिव्या है ये आ, कौन से स्थान पर है? दाएं, बाएं से पूछा है, ठीक है। दिव्या बाएं से दसवें स्थान पर है तो ये दसवें स्थान पर आ गई। कौन? ये आ गई दिव्या। यदि दिव्या को उसके दाएं पांच स्थान आगे बैठा दिया जाए, यदि दिव्या को दाएं पांच स्थान आगे बैठा दिया जाए तो दिव्या किरण के ठीक दाएं वाले स्थान पर आ जाती है। तो दोस्तों ठीक दाएं वाले स्थान पर आ जाती है। तो दोस्तों सीधा सा है, इसको दिव्या को यहाँ पे जी चौदह नंबर पर आ जाएगी। पांच स्थान आगे बढ़ाया तो ये चौदह नंबर पर आ गई, ठीक है। तो पंक्ति में कुल लड़कियों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पे चौदह प्लस पंद्रह दे रखा है, चौदह प्लस पंद्रह माइनस एक कर दीजिए। चौदह प्लस पंद्रह कितने होते हैं? उनतीस, और उनतीस में से एक गया तो कितने बचे? अट्ठाईस। सी नंबर का ऑप्शन अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह नंबर का प्रश्न देखिए, इसमें उत्तर की ओर मुंह किए हुए लड़कियों की एक पंक्ति में जिग्ना माया से बाईं ओर दसवीं है। जिग्ना, ये सीधी की सीधी लाइन खींच लीजिए साहब, ये खींच ली, ठीक है, बायां दायां, ये बायां है और ये कौन सा हो जाएगा? दायां, ठीक है। अब यहां पर देखिए क्या पूछा है कि जिग्ना माया से बाईं ओर दसवीं है, जिग्ना माया से बाईं ओर दसवीं है।
जो दाईं ओर से इक्कीसवीं है, जो दाईं ओर से इक्कीसवीं है, तो दोस्तों ये 21 नंबर पर कौन आ जाएगी, इसमें माया आ जाएगी। यहाँ पे मैं माया को एम लिख देता हूँ, ठीक है, 21 नंबर पर आ गई है। जिग्ना माया से बाईं ओर दसवीं है, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये 21 नंबर पर आ गई, तो इसमें 10 प्लस और कर दीजिए, कितना, इकतीस, इकतीस नंबर पर कौन आ गई, तो ये जिग्ना आ गई, ठीक है। यदि कोमल जो बाईं ओर से सत्रहवीं है, तो कोमल है ये बाईं ओर से कौन सी है, अब ये इकतीस इधर है और इक्कीस इधर है, और ये बाईसवें, बाएं से पूछा है, ठीक है, बाएं से सत्रहवीं है, तो ये सत्रहवीं है वो कौन आ गई यहाँ पर, तो ये आ गई दोस्तों कोमल, ठीक है। जिग्ना के दाईं ओर चौथी है, तो जिग्ना के दाईं ओर चौथी हो जाएगी। देखिए ये 21 नंबर पर है, ठीक है, तो ये इक्कीस में से चार गए तो कितने बचे, सत्रह, और सत्रह नंबर पर कौन आ गई, कोमल आ गई, ठीक है। तो बताओ पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं, तो पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं, तो दोस्तों यहां पर देखिए सत्रह तो ये है, ठीक है, सत्रह ये हो गई, और दोस्तों यहां पर देखिए सत्ताईस, सत्रह और ये हो गई दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये अगर सत्रहवें स्थान पर है, ठीक है, तो सत्ताईस, सत्रह प्लस सत्ताईस माइनस एक, ठीक है, तो इसमें तियालीस नंबर पर आ जाएगा। इसमें पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं, तो तियालीस लड़कियां हैं, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। दाएं से देखिए ये बाएं से सत्रहवीं है, तो दाएं से कौन सी हो जाएगी, सत्ताईसवीं हो जाएगी, तो तियालीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। बारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, एक कक्षा में ए का स्थान बाएं से पांचवा है, ए का स्थान क्या है, बाएं से कौन सा है, पांचवा है, ए ये पांचवा स्थान है, ठीक है। बी का स्थान दाएं से आठवां है, बी का स्थान है ये दाएं से कौन सा है, तो ये आठवां स्थान है, ठीक है। यदि इन दोनों के मध्य चार विद्यार्थी बैठे हैं, इन दोनों के मध्य चार विद्यार्थी बैठे हैं, एक दो तीन चार, ये चार विद्यार्थी बैठे हैं, ठीक है, तो बताइए कुल विद्यार्थी कितने हैं। तो दोस्तों सीधा सा है, इसमें देखिए पाँच प्लस चार प्लस आठ कर दीजिए, कितना हो जाएगा, पाँच प्लस चार प्लस आठ कर दीजिए, पाँच और चार नौ, नौ और आठ कितने होते हैं, नौ और आठ सत्रह होते हैं, तो इसमें right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, एक कक्षा में पी का स्थान बाएं से बारहवां है, एक कक्षा में पी का स्थान है वो बाएं से बारहवां है, पी का स्थान है ये बाएं से कौन सा है, बारहवां है, ठीक है। क्यू का स्थान दाएं से सोलहवां है, क्यू का स्थान है ये दाएं से सोलहवां है, ठीक है। यदि पी और क्यू के मध्य कुल व्यक्तियों के एक बटा तीन व्यक्ति स्थित हैं तो कुल कितने व्यक्ति होंगे, ये अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए ऑप्शन उठा के देख लीजिए, आपका सीधा सा आपके पास में राइट आंसर निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें टोटल बयालीस व्यक्ति बैठेंगे, आप अपनी तरफ से इसमें देख लेना, ये बारहवा और ये सोलह, ठीक है, तो बारह और सोलह तो ये प्लस हो गए, ठीक है, अट्ठाईस ये हो गए, और अट्ठाईस में देखिए अब एक बटा तीन, ठीक है, एक बटा तीन व्यक्ति है वो स्थित है, तो यानी कि दोस्तों इसमें देखिए बयालीस व्यक्ति है तो इसके अंदर कितने बैठेंगे, चौदह बैठेंगे, ठीक है, तो सीधा सा सिंपल सा हो गया अपना, इसमें बयालीस ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एक पंक्ति में ए का स्थान आगे से अठारहवा है, देखिए सीधी लाइन खींच लीजिए एक, ठीक है, ए का स्थान आगे से कौन सा है, अठारहवा है, तो ये ए मैंने यहाँ पर अठारह नंबर पे लिख दिया, ठीक है। बी का स्थान पीछे से सोलवा है, बी का जो स्थान है ये पीछे से कौन सा है, सोलवा, ये बी है और ये सोलवा स्थान है। यदि सी आगे से चौबीसवें स्थान पर है, सी है ये आगे से चौबीसवें स्थान पर है, ठीक है, तथा ए और बी के बिल्कुल मध्य में बैठा है, ए और बी के मध्य में बैठा है, तो बताओ पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं। तो दोस्तों सीधा सा यहाँ पे अपने को देखिए, देखिए 18 तो ये हो ही गए और 16 ये हो ही गए, ठीक है, तो अब इसके अंदर देखिए ये चौबीसवा है, ठीक है, कौन सा है, चौबीसवा है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सी है ये के आगे और पीछे दोनों पाँच पाँच हो जाएंगे, ठीक है, सी के आगे भी पाँच हो जाएंगे और पीछे भी पाँच हो जाएंगे, यानी कि 18 प्लस पाँच प्लस एक प्लस पाँच प्लस सोलह, ठीक है, तो टोटल इसमें व्यक्ति हो जाएंगे दोस्तों 45। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए लड़कियों की एक कतार में रेशमा दाएं से दसवें एवं रीमा जो प्रिया के ठीक बाएं तरफ बैठी है से चौथे स्थान पर बैठी है। प्रिया बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, कतार में कितनी लड़कियां हैं वो यहाँ पर अपने को बताना है। दोस्तों वही सीधी सी ऐसे लाइन खींच लेना। इसमें देखिए क्या पूछा गया है कि लड़कियों की एक कतार में रेशमा दाएं से दसवें स्थान पर है, तो रेशमा है ये दाएं से कौन से स्थान पर है, दसवें स्थान पर। तो ये रेशमा दोस्तों मैं यहाँ पे आर लिख देता हूं और ये दसवें स्थान पर है, ठीक है। जो प्रिया के ठीक बाएं तरफ बैठी है, जो प्रिया के ठीक बाएं तरफ बैठी है, तो दोस्तों प्रिया इसका मतलब कहां बैठेगी, यहां बैठेगी, ठीक है।
ठीक बाएं तरफ बैठी है, से चौथे स्थान पर है, से चौथे स्थान पर है। तो दोस्तों चौथे स्थान पर मतलब ये कितने नंबर पर आ गई, तो ये छठे नंबर पर आ गई, ठीक है। प्रिया बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, प्रिया है वो प्रिया बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, तो प्रिया है वो ग्यारहवें स्थान पर ये आ गई दोस्तों, ठीक है, ग्यारहवें स्थान पर आ गई। अब यहां पर देखिए क्या पूछा है कि रीमा जो प्रिया के ठीक बाएं तरफ बैठी है, जो प्रिया के ठीक बाईं तरफ, तो रीमा है वो यहां आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, ये रीमा आ गया और ये दसवें नंबर पर आ गई, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर देखिए दोबारा इस प्रश्न को देखिए, लड़कियों की एक कतार में रेशमा दाएं से दसवें एवं रीमा के, यानी कि रीमा जो प्रिया के ठीक बाएं तरफ बैठी है से चौथे स्थान पर है, यानी कि ये छठे नंबर पर आ जाएगी दोस्तों, ठीक है। जो रेशमा है, ठीक है, रेशमा, यहाँ पे रेशमा लिख देता हूँ, आर ई लिख देता हूँ, रेशमा ये छठे स्थान पर आ जाएगी। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, प्रिया बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, तो ये बिल्कुल सही है। अब दोस्तों क्या करना है अपने को, यहाँ पे देखिए कतार में कुल कितनी लड़कियों की संख्या है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए छः प्लस दस प्लस एक, सॉरी दस, छः प्लस दस माइनस एक, छः प्लस दस माइनस एक कितना हो जाएगा पंद्रह, और अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें भी देखिए छात्रों की एक पंक्ति में सुरेश बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, ठीक है, सुरेश है ये बाएं से ग्यारहवें स्थान पर है, तो दोस्तों ये ग्यारहवें स्थान पर कौन आ गया, सुरेश, ठीक है। सुरभि दाएं से बीसवें स्थान पर है, सुरभि है ये, यहाँ पे सु लिख देता हूं मैं इसको, ठीक है, सुरभि, सुरभि है ये बीसवें स्थान पर है, ठीक है। परंतु वह पंक्ति में बाएं से सुरेश से दस स्थान बाद आती है, दस स्थान बाद आती है, यानी कि ये कितने नंबर पर, इक्कीस नंबर पर, ठीक है, कितने नंबर पर आती है, इक्कीस नंबर पर, ठीक है, सुरभि। तो बताओ कतार में कुल कितने छात्र हैं, तो बताओ कतार में कुल कितने छात्र हैं, तो दोस्तों 21 प्लस 20 कर दीजिए, माइनस एक कर दीजिए, तो 21 प्लस 20 इकतालीस, इकतालीस में से एक गया तो कितना बचा 40, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए बच्चों की कतार में बबीता बाएं से सत्ताईसवें स्थान पर है, ठीक है, ये ठीक वैसे ही मैंने आपको बताया था, एक लाइन ऐसी खींच लीजिए, इसमें देखिए बच्चों की एक कतार में बबीता बाएं से सत्ताईसवें स्थान पर है, बबीता है ये बाएं से सत्ताईसवें स्थान पर है। तो दोस्तों ये बबीता मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और बी लिख देता हूँ उसको, ठीक है, और ये सत्ताईसवें स्थान पर है, ठीक है। खुशबू दाएं से बाईसवें स्थान पर है, खुशबू है ये दाएं से बाईसवें स्थान पर है। यदि ये दोनों आपस में अपने स्थान परिवर्तित कर ले तो परिवर्तित कर ले तो दोस्तों देखिए ये शुरू के अंदर मैं आपको बताऊं तो बबीता है वो बाएं से सत्ताईसवें स्थान पर है एवं खुशबू दाएं से बाईसवें स्थान पर है, ठीक है। तो यहाँ पर ये खुशबू है वो इधर आ जाएगा, के लिख देता हूँ, और ये दोस्तों बाईसवें स्थान पर। अब दोनों ये दोस्तों आपस में अपने स्थान परिवर्तित कर लें तो दोस्तों बबीता है ये बाईस नंबर पर हो जाएगी, बबीता है ये दोस्तों बाईसवें नंबर पर आ जाएगी, और खुशबू है ये दोस्तों सत्ताईस नंबर पर आ जाएगी, ठीक है। सीधा सा इसमें ये हो गया। तो बाईस प्लस, अब देखिए आगे तो खुशबू दाएं से छब्बीसवें स्थान पर आ जाती है, तो खुशबू है वो दाएं से छब्बीसवें स्थान पर आ गई दोस्तों ये, ठीक है। तो दोस्तों इसमें देखिए सीधा सा अपने को क्या करना है, सत्ताईस प्लस छब्बीस माइनस एक कर दीजिए, बावन इसका राइट आंसर आ जाएगा, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अठारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, एक कक्षा में राम का स्थान बाएं से पांचवा है, राम का स्थान है वो बाएं से कौन सा है, पांचवा है। मोहन का स्थान दाएं से पंद्रहवा है तथा बाएं से सत्रहवा है, तो बताओ राम के दाएं से कौन सा होगा, तो राम के दाएं से कौन सा होगा। तो यहाँ पे देखिए, देखिए एक तो ये दायां पंद्रहवा दे रखा है और ये बायां सत्रहवा दे रखा है, तो पंद्रह प्लस सत्रह माइनस एक कर दीजिए, राइट आंसर आपके पास में आ जाएगा, सॉरी कितने आ जाएंगे, इकतीस आ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए राम का स्थान बाएं से पांचवा है, तो इकतीस माइनस पाँच प्लस एक कर दीजिए, इकतीस माइनस पाँच प्लस एक कर दीजिए, सत्ताईसवां इसका राइट आंसर आ जाएगा, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए यहाँ पे गुण उन्नीस से लेके और इक्कीस प्रश्न तक उत्तर देना है अपने को यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए साठ विद्यार्थियों की एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से दोगुनी है, ठीक है। राम का स्थान ऊपर से सत्तरवा है तथा राम से पहले नौ लड़कियां बैठी है, राम से पहले नौ लड़कियां बैठी है, तो दोस्तों सत्रह माइनस नौ करेंगे, ठीक है। तो सत्रह में से नौ गए तो कितने बचे, आठ, तो आठ लड़के बैठे हैं, ठीक है। तो बताओ यहाँ पर राम के बाद कुल कितने लड़के बैठ सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लड़के बीस हैं तो लड़कियां कितनी हो गई, चालीस, यानी कि सीधा सा मैं यहाँ पे बोलूं कि देखिए लड़कियों की संख्या लड़कों से दो गुनी है, तो 20 अगर लड़के हैं तो लड़कियां कितनी हैं, तो लड़कियां इसमें 40 हैं। अब जिसमें से 8 लड़के तो दोस्तों यहाँ पर 17वें स्थान तक बैठे हैं, तो अब अपने को यहाँ पर बताना है सीधा सा कि भाई 8 लड़के तो हैं, अब टोटल अपने पास लड़के कितने थे, 20, 20 में से 8 गए तो कितने बचे, 12 लड़के। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब ये याद रखना 20, 8 और 40 याद रखना। ठीक है, आगे देखिए राम का नीचे से लड़कों में कौन सा स्थान है। टोटल कितने लड़के थे, 20 लड़के थे, और 20 में से 8 तो ये गए, तो 20 में से 8 गए तो कितने बचे, 12, और 12 प्लस 1 कर दीजिए कितना हो जाएगा, 13वां स्थान हो जाएगा। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राम का नीचे से कुल विद्यार्थियों में कौन सा स्थान होगा। तो दोस्तों देखिए कुल विद्यार्थियों में कुल विद्यार्थी कितने हैं, 60, जिसमें से 20 लड़के हैं और 40 लड़कियां हैं। अब 40 माइनस सत्रह तो ये कर दीजिए, ठीक है, 40 माइनस सत्रह प्लस एक कर दीजिए तो कौन सा हो जाएगा, तो दोस्तों इसमें चौवालीसवां स्थान हो जाएगा। इसमें right answer B number option सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 22 नंबर का प्रश्न है, बच्चों की एक पंक्ति में नेहा रोबिन से दाईं को पांचवी है। ठीक वैसे ही लाइन खींच लीजिए, बच्चों की एक पंक्ति में नेहा रोबिन से दाईं को पांचवी है, नेहा है तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पांचवी है। अशोक नेहा के दाईं को बारहवां और दाईं छोर से अट्ठाईसवां है, दाईं छोर से ये अब यहाँ पर आ गया दोस्तों, ये अशोक है, ठीक है, ये 28 नंबर पर आ गया। अब अपने को दोबारा से शुरू करना है इस प्रश्न को। देखिए एक पंक्ति में नेहा रोबिन के दाईं को पांचवी है, अभी नेहा का स्थान पता नहीं चला। आगे देखिए अशोक नेहा के दाएं को बारहवीं बारहवां है, ठीक है, तो नेहा है वो दोस्तों कितने नंबर पर आ जाएगी, 28 में 12 जोड़ दीजिए तो ये नेहा है ये 40 नंबर पर आ जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए दोबारा इस प्रश्न को, बच्चों की एक पंक्ति में नेहा रोबिन से दाएं को पांचवी है, तो दोस्तों रोबिन आ जाएगा इसमें कितने नंबर पर, 45 नंबर पर, ठीक है। अब बाईं छोर से रोबिन का स्थान कौन सा होगा, ये अपने को यहाँ पर ज्ञात करना है। दोस्तों देखिए प्रश्न में एक तो कुल स्थान है वो दे नहीं रखे, ठीक है, रोबिन का बाईं छोर से स्थान है वो ज्ञात नहीं किया जा सकता, ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप इनमें से कोई नहीं कर लेना, ई नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए तेईस नंबर का प्रश्न, सोलह बच्चों की पंक्ति में जब अनिल को बाईं ओर को, यानी कि देखिए सोलह बच्चों की एक पंक्ति है जिसमें जब अनिल को बाईं ओर दो स्थान हटा दिया जाता है, दो स्थान हटा दिया जाता है तो वह बाएं से सातवें स्थान पर आ जाता है, बाएं से सातवें स्थान पर आ जाता है, ठीक है। तो पंक्ति में उसकी दाएं सिरे से कौन सी स्थिति पहले थी, पहले स्थिति कौन सी थी वो अब अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। तो दोस्तों पहले स्थिति नौवीं थी ना, तो सीधा सा है, देखिए सोलह माइनस नौ प्लस एक कर दीजिए, सोलह में से नौ गए तो दोस्तों कितने बचे, तो दोस्तों सात बचे और सात में एक प्लस करना है आठ, आठवीं स्थिति थी दोस्तों। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, तेईस लड़कों की एक कक्षा में संदीप और राजू का क्रमशः तेरहवां और चौदहवां क्रमांक दिया गया है, तो बताओ कि अंतिम से उनका उचित क्रमांक क्या होगा, अंतिम से उनका उचित क्रमांक है वो क्या होगा। तो दोस्तों देखिए, संदीप का अंतिम से स्थान है तेईस लड़कों में, तो कौन सा है, तेरह। तो दोस्तों तेईस माइनस तेरह प्लस एक कर दीजिए तो कौन सा हो जाएगा, ग्यारहवां स्थान हो जाएगा। राजू का अंतिम से स्थान तो दोस्तों चौदहवां दे रखा है, तो तेईस माइनस चौदह प्लस एक कर दीजिए, कितना हो जाएगा, दसवां, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए तो अंतिम से उनका उचित क्रमांक क्या होगा, तो दोस्तों कौन सा हो जाएगा इसमें बताइए, तो दोस्तों ग्यारहवां और दसवां, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। पच्चीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, पच्चीस बच्चे एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं, उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, क्यों दाएं सिरे से आठवां है, क्यों है वो दाएं सिरे से कौन सा है, आठवां है, ठीक है। तथा क्यों वह डी के बीच में दस बच्चे बैठे हैं, क्यों वह डी के बीच में दस बच्चे बैठे हैं, ठीक है, दस बच्चे हैं वो बीच में बैठे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो डी का बाएं सिरे से कौन सा स्थान होगा, तो डी का बाएं सिरे से कौन सा स्थान होगा, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए पच्चीस तो बच्चे हैं इसमें, ठीक है, और यहाँ पे देखिए क्यों दाएं सिरे से आठवां है, ठीक है, तो आठ ही हो गए, ठीक है। तो अब इसमें अपने को ज्ञात करना है क्या, डी का बाएं सिरे से स्थान। तो यहाँ पर देखिए पच्चीस में से दोस्तों आठ गए, देखिए इसमें पच्चीस और यहाँ पे देखिए दस और आठ कितने होते हैं, अठारह, अठारह और ए, एक इसमें कॉमन हो जाएगा तो कितना हो जाएगा इसमें उन्नीस, तो पच्चीस माइनस उन्नीस प्लस एक हो जाएगा इसमें, पच्चीस माइनस उन्नीस प्लस एक हो जाएगा, तो इसमें सातवां स्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। छब्बीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, विद्यार्थियों की एक पंक्ति में रमेश बाएं से नौवें स्थान पर है, रमेश है वो नौवें स्थान पर है, सुमन दाएं से छठे स्थान पर है। ठीक वैसा ही है दोस्तों, ये प्रश्न भी आपको ऐसे ही करना है, लाइन खींच के करना है, सिर्फ स्थान परिवर्तित करना है और बाकी कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। बाकी इस प्रश्न को देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस प्रश्न का राइट आंसर मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बारहवां स्थान, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेके सोल्व कीजिए इस प्रश्न को। अब बाकी के जो चार प्रश्न हैं इनको आप सोल्व करना है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, और हल करना क्या राइट आंसर आपका आ रहा है या नहीं आ रहा, ठीक है, यह आपका होमवर्क है। और इसमें देखिए 27 नंबर का प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों, इसका भी राइट आंसर बारहवां होगा, ठीक है, इसका भी राइट आंसर कौन सा होगा, बारहवां। E number option right answer हो जाएगा। 28 नंबर का प्रश्न है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक कतार में 22 छात्र बाएं से दाएं की ओर खड़े हैं, ठीक है, कमेंट में आपको उत्तर बताना है, ठीक है। और इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नौवां, ठीक है, नौवां इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस किस का सही आया है वो आप कमेंट में बताना। उनतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें भी देखिए, यदि चौवन व्यक्तियों की एक पंक्ति में ए का बाएं से पच्चीसवां, बी का दाएं से चौबीसवां स्थान है तो दोनों के मध्य कितने व्यक्ति होंगे? सीधा सा है, देखिए चौबीस प्लस पच्चीस माइनस चौवन कर दीजिए तो कितने बचे, पाँच, तो इसमें right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तीस नंबर का प्रश्न है, यदि चौवन व्यक्तियों की पंक्ति में ए का बाएं से अड़तीसवां और बी का दाएं से छत्तीसवां स्थान है तो दोनों के मध्य कितने व्यक्ति बैठे हैं? तो अड़तीस प्लस छब्बीस माइनस चौपन कर लीजिए और माइनस दो कर दीजिए, आठ, अपना इसमें राइट आंसर आ जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए कोशिश करी है, दूसरा नंबर का टॉपिक था क्रम परीक्षण यानी कि Ranking Test से संबंधित प्रश्न कैसे लगे और भी कुछ चेंजेज वगैरह करना हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। और पिछली क्लास नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में ज़रूर जाके चेक कीजिएगा। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।